पुरुषों के लिए तीन ड्रिंक्स एक दिन में और महिलाओं के लिए दो ड्रिंक्स एक दिन में सेफ़ माना जाता है। डायबिटीज़ है जिनको, उनमें ऑलमोस्ट 70 टू 80 परसेंट लोगों को अल्ट्रासाउंड अगर उनका करेंगे तो fatty liver मिलेगा।
लिवर हमारे शरीर के सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन में से एक है। इसे शरीर का मेटाबॉलिक सेंटर कहा जाता है, जैसे हार्ट को सर्कुलेटरी सेंटर और ब्रेन को न्यूरोलॉजिकल सेंटर। लिवर ही हमारे शरीर के सारे मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल में रखता है और इसीलिए लिवर का खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका TheHealthSite.com के the health site vodcast के एक और नए एपिसोड में, जिसमें आज हमारे साथ मौजूद हैं liver expert Dr. Rohit Mehtani, जो आज हमें बताएंगे कि लिवर का खास ख्याल कैसे रखा जाए, कैसे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या चीज़ें हैं जो अवॉइड करनी चाहिए। सबसे पहले डॉक्टर, मेरा यही सवाल है आपसे कि लिवर एक्चुअली हमारी बॉडी में काम क्या करता है और कैसे काम करता है?
लिवर हमारी बॉडी का सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गन है। स्किन के बाद सबसे बड़ा ऑर्गन लिवर आता है। लिवर के 200 से अधिक फंक्शन है हमारी बॉडी में। जो भी हम डाइजेस्ट खाना लेते हैं, सो लिवर का काम होता है कि उसको छोटे पार्ट्स में, इजीली एब्जॉर्बेबल पार्ट्स में डाइजेस्ट करना एंड एब्जॉर्ब करना। कोई हम दवाई खाते हैं तो उनको नॉन टॉक्सिक कंपाउंड्स में ब्रेक करना, वो लिवर से होता है। जो हमारे प्रोटीन्स बनते हैं, एल्ब्यूमिन बनता है, वो सब लिवर से बनता है। एंड इम्यूनिटी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है लिवर का। जो भी हमारे इम्यून फाइटिंग जो सेल्स हैं वो लिवर में बनते हैं एंड इम्यून फाइटिंग प्रोटीन्स भी लिवर में बनते हैं। Then लिवर का बाइल बनाने में बहुत महत्वपूर्ण रोल है। So bile is involve in digestion. हमारा जो खाना हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने में, फैट को एब्जॉर्ब करने में बाइल का रोल है।
कितनी शराब लिवर के लिए ख़राब है?
सो अल्कोहल या शराब की जब हम बात करते हैं, मेजरमेंट जो लेते हैं वो एक स्टैंडर्ड ड्रिंक के माध्यम से करते हैं। तो एक स्टैंडर्ड ड्रिंक में रफली चौदह ग्राम अल्कोहल होता है। तो जो थर्टी एम एल का पैग होता है विस्की का, उसमें फोर्टीन ग्राम्स है। एक बियर की बॉटल में फोर्टीन ग्राम्स अल्कोहल है, या एक वाइन के ग्लास में वन ट्वेंटी एम एल, उसमें भी फोर्टीन ग्राम्स ऑफ अल्कोहल है। तो सेफ्टी की बात करें तो पुरुषों के लिए तीन ड्रिंक्स एक दिन में और महिलाओं के लिए दो ड्रिंक्स एक दिन में सेफ़ माना जाता है। बट ये सेफ्टी लिमिट्स उन्हीं लोगों के लिए है जिनको लिवर की पहले से कोई बीमारी नहीं है। अगर किसी को fatty liver है या लिवर की कोई और प्रॉब्लम है, उनके लिए कोई सेफ लिमिट नहीं है, उनको टोटली अल्कोहल अवॉइड करना चाहिए। एंड अल्कोहल के और भी बहुत सारे बॉडी पे इफेक्ट्स होते हैं, जिसमें cancers are one of the commonest cause. So W H O का भी लास्ट ईयर ही रिलीज आया था कि no amount of alcohol is safe for the human body.
अगर हम लिवर की बात कर रहे हैं और अल्कोहल की बात कर रहे हैं, तो क्या अल्कोहल ही जिम्मेदार है लीवर डैमेज होने का।
अल्कोहल एक प्रमुख कारण है लिवर डैमेज, liver cirrhosis का, बट वो अकेला कारण नहीं है। इसमें fatty liver disease जो डायबिटीज़ के पेशेंट्स में जो ओवरवेट हैं या बीपी की बीमारी है, उनमें भी fatty liver होता है, उसकी वजह से liver cirrhosis हो सकता है। दूसरा वायरल हेपेटाइटिस या काला पीलिया, हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी, और कुछ रेयर बीमारियां होती हैं जैसे auto immune hepatitis, Wilson's disease, इन सब से भी लिवर डैमेज होता है।
क्या fatty liver जानलेवा है?
जी बिल्कुल, हम लोग इग्नोर कर देते हैं fatty liver को, बट जिन लोगों को fatty liver होता है उनमें बाकी बीमारियां होने का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, जैसे हार्ट डिजीज़, स्ट्रोक होने का रिस्क, बॉडी में और जगह पे कैंसर बनने का खतरा, पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़, ये सारी बीमारियां उनमें हो सकती हैं। एंड हार्ट अटैक, स्ट्रोक, ये प्रमुख कारण है डेथ का जिन लोगों को fatty liver होता है।
fatty liver का मेन कारण क्या है? मतलब किस क्या कारण है जो fatty liver होता है, मेन रीजन?
सो, आम भाषा में हम बात करें तो fatty liver का मतलब है कि लिवर में फैट जमा हो रहा है। जैसे हमारे स्किन में, बॉडी में बाकी जगह पे फैट डिपॉजिशन होता है, उसी तरह से लिवर में भी फैट डिपॉजिशन होता है। अगर कोई ओवरवेट है, वेट ज़्यादा है, डायबिटीज़ है किसी को, उनमें प्रमुख fatty liver होता है। बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ डायबिटीज़ के मरीज़ों को या फिर जिनका वज़न ज़्यादा है उन्हीं को fatty liver होगा। नॉर्मल वज़न पे भी fatty liver हो सकता है। तो fatty liver हम कह सकते हैं कि मेटाबॉलिक सिंड्रोम एक बीमारी है, उसका लिवर इन्वॉल्वमेंट है। सो मेटाबॉलिक सिंड्रोम बॉडी में मल्टीपल ऑर्गन्स को अफेक्ट कर सकता है, ब्रेन को अफेक्ट कर सकता है, हार्ट को अफेक्ट करता है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होता है, वेट ज़्यादा होता है, शुगर होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो उसमें लिवर इन्वॉल्वमेंट fatty liver है।
तो लीवर खराबी के लक्षण क्या है, सिम्टम्स?
इनिशियल स्टेजेस में जब लिवर डैमेज होना शुरू शुरू होता है, उस टाइम मेजॉरिटी लोगों को कोई सिम्टम्स नहीं होते, कोई लक्षण नहीं आते। थोड़ा भूख कम लगना, कमज़ोरी होना, थकान महसूस होना, हल्का पेट में दर्द, ये सब हो सकता है। जब लिवर ज़्यादा डैमेज हो जाता है, सिरोसिस होता है, तब आंखों का पीलापन, यूरिन पीला आना, पेट में सूजन आना, पेट में पानी भर जाना, पैरों पे सूजन आना, या गफलत या बेहोशी में जाना, या उल्टी में खून आना, लेटरिन में खून आना, ये सारे लक्षण आ सकते हैं एडवांस डिजीज़ में।
अच्छा। fatty liver को लेकर कुछ मिथ्स भी हैं।
अ, सबसे बड़ा मैं तो यही कहूँगा मैं कि अ, हम सब लोग इग्नोर कर करते हैं fatty liver को, ना सिर्फ मरीज़ बल्कि कुछ डॉक्टर्स भी। हमने लास्ट ईयर एक सर्वे किया था जिसमें करीब 160 डॉक्टर्स को all over India question answer के रूप में सर्वे किया था। तो उसमें सर्वे में भी हमने ये पाया कि 20% डॉक्टर्स भी fatty liver को इग्नोर करते हैं, जिनको डायबिटीज़ है, ओवरवेट है, उनमें स्क्रीनिंग नहीं करते हैं fatty liver के लिए।
तो अगर कोई स्क्रीनिंग ही नहीं करेगा तो पता नहीं चलेगा कि fatty liver है मरीज़ को और उसका इलाज टाइम पे नहीं हो पाएगा।
जो ओबेसिटी जिनकी ज़्यादा होती है उन्हीं में fatty liver पाया जाता है?
अ, नहीं, जैसे डायबिटीज़ है जिनको, उनमें ऑलमोस्ट 70 टू 80% लोगों को अल्ट्रासाउंड अगर उनका करेंगे तो fatty liver मिलेगा। बट उसके अलावा अदर कारण है कि मोटापा और बीपी हाई होना, थायराइड की बीमारी, इन सब में fatty liver मिलता है। बट 15 से 20% लोग ऐसे भी होते हैं जो जिनका नॉर्मल वेट होता है और उनमें भी fatty liver मिल सकता है।
डॉक्टर, कैसे पता चलेगा कि मेरा लिवर ठीक से काम कर रहा है?
सो, इसमें हम लोग स्क्रीनिंग का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर किसी को डायबिटीज़ है, क्योंकि diabetes one of the commonest cause of fatty liver है, अगर डायबिटीज़ है तो उनका एक अल्ट्रासाउंड करके हम स्क्रीन कर सकते हैं कि fatty liver उनको है या नहीं है। अगर किसी को अल्ट्रासाउंड में लिवर में कोई प्रॉब्लम आती है तो उनका ब्लड टेस्ट करके लिवर की हेल्थ के बारे में जाना जा सकता है। साथ ही अगर किसी को फैमिली में liver disease की हिस्ट्री है या लिवर कैंसर की या liver cirrhosis की, तो उनके बाकी फैमिली मेम्बर्स को भी हम एडवाइस करते हैं कि स्क्रीनिंग करी जाए। स्क्रीनिंग इसीलिए इम्पॉर्टेंट है ताकि हम लोग उसको अर्ली स्टेज में पकड़ सकें और टाइमली उसको ट्रीट कर सकें।
हैल्दी लिवर के लिए डाइट क्या है? स्पेसिफिक डाइट बता दीजिए।
एक मैं कहना चाहूँगा, लिवर बहुत ही अच्छा ऑर्गन है, वो अपने आप को हील कर लेता है, रीजनरेट कर लेता है। तो हमें बस इतना ध्यान रखना है कि हम बाहर से एडिशनल चीज़ें ना दें जिससे लिवर डैमेज हो। सो अल्कोहल अवॉइड करना है और सेफ लिमिट्स में ही लेना चाहिए। दूसरा जो बहुत ज़्यादा आजकल प्रोसेस्ड फूड्स और ready to eat foods and high fat foods जो फ्राइड फूड्स होते हैं वो अवॉइड करने चाहिए। शुगर का इंटेक कम रखना चाहिए क्योंकि शुगर एक प्रमुख कारण है fatty liver होने का। एंड अगर डाइट में कुछ आपको चेंज करना है तो मैं सजेस्ट करूँगा कि टी कॉफ़ी की जगह आप ब्लैक कॉफ़ी स्टार्ट करें। सो दो कप ब्लैक कॉफ़ी के without milk without sugar liver के लिए बहुत ही अच्छे हैं। दो कप कॉफ़ी के लेने से लिवर का जो fatty liver डेवलपमेंट है वो कम हो जाता है, लिवर कैंसर बनने का रिस्क कम हो जाता है और जो लिवर की बीमारी बढ़ने का आगे रिस्क कम हो जाता है। फूड आइटम्स में हम लोग एडवाइस करते हैं कि हाई प्रोटीन डाइट लेना चाहिए। सो प्रोटीन के सोर्सेज जैसे फ़िश, एग्स ये अवॉइड करने चाहिए, ये ऐड करने चाहिए। एंड पनीर, दालें, all the pulses are good and chicken ले सकते हैं। बट उसमें ये ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ऑयल ना हो, सॉल्ट सॉल्ट एडिशनल एडेड ना हो, ये चीज़ें ले सकते हैं।
क्या लीवर ट्रांसप्लांट सेफ ऑप्शन है?
जी, एक्सपीरियंस्ड टीम के साथ और एक अगर राइट इंडिकेशन के लिए ट्रांसप्लांट किया जाए, जो पेशेंट सिलेक्शन है कि किस पेशेंट का ट्रांसप्लांट हो रहा है, वो फिट है ट्रांसप्लांट सर्जरी के लिए या नहीं, और जो सर्जिकल टीम है, लिवर ट्रांसप्लांट टीम, वो एक्सपीरियंस है तो सेफ़ ऑपरेशन है। देखिए, कॉम्प्लिकेशंस तो हर चीज़ में होते हैं, बट यूजुअली अगर पेशेंट का पेशेंट को नीड हो लिवर ट्रांसप्लांट की, उस इंडिकेशन के लिए किया जाए और टीम अच्छी हो तो रिजल्ट्स अच्छे आते हैं। लिवर ट्रांसप्लांट की हम बात करें तो लिवर ट्रांसप्लांट या तो लिवर डैमेज अगर हो जाए किसी का, liver cirrhosis जो कि दवाइयों से मैनेज नहीं हो पा रहा है, बार बार मरीज़ को पीलिया हो रहा है, पेट में पानी बना हुआ है या और कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं सिरोसिस के, या फिर लिवर कैंसर बन गया है liver cirrhosis के बाद, उन केसेस में हम लिवर ट्रांसप्लांट एडवाइस करते हैं। और लिवर ट्रांसप्लांट दो तरीके से किया जा सकता है, एक होता है लाइव डोनर लिवर ट्रांसप्लांट, एक होता है कैडेवरिक। सो लाइव डोनर में पेशेंट का फैमिली मेम्बर कोई अगर है तो वो डोनेट कर सकता है पार्ट ऑफ द liver. जैसे मैंने बताया कि लिवर रीजनरेट कर लेता है, बहुत अच्छा ऑर्गन है, सो इसीलिए live donor liver transplant successful होते हैं। तो जब हम पेशेंट के रिलेटिव का 50% लिवर रिसिपिएंट में डालते हैं तो दोनों का लिवर दो से तीन महीने में वापस नॉर्मल साइज़ का बन जाता है एंड फंक्शंस अपने रिज्यूम कर लेता है। तो डोनर को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और रिसिपिएंट का भी फंक्शन चलता रहता है। जो कैडेवरिक लिवर ट्रांसप्लांट है उसमें अगर कोई एक्सीडेंट में किसी की डेथ हो जाए, स्ट्रोक हो जाए, उससे ब्रेन डेथ हो जाए, हॉस्पिटल में डेथ हो रही है एंड अगर फैमिली विलिंग है ऑर्गन डोनेशन के लिए तो उनके ऑर्गन्स हम लोग हार्वेस्ट करके फिर पेशेंट को ट्रांसप्लांट करते हैं।
ओवरवेट कैसे आपके लीवर को अफेक्ट करता है?
सो ओवरवेट में मोस्टली fatty liver ही होता है लिवर पे, बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ fatty liver से ही लिवर पे प्रॉब्लम्स आएगी। अगर किसी को और कोई बीमारी है लिवर की, या हेपेटाइटिस बी है, हेपेटाइटिस सी है, या फिर alcoholic liver disease है, तो उनमें भी ओवरवेट का बहुत एडिशनल नुकसान होता है लिवर पे। जो लिवर की बीमारी जिस रफ्तार से बढ़ती है आगे, उसको ओवरवेट एक्सेलरेट कर देता है, उसकी स्पीड को बढ़ा देता है। तो लिवर डैमेज जल्दी होता है, लिवर कैंसर बनने का खतरा जल्दी होता है और बाकी कैंसर्स बॉडी में बनने का भी रिस्क ज़्यादा रहता है।
अल्कोहलिक लीवर की अभी आपने बात करी, alcoholic liver disease वो क्या है?
Alcoholic liver disease एक स्पेक्ट्रम है। इसमें सिंपल fatty liver से स्टार्ट होकर सिरोसिस तक तीनों चीज़ें आती हैं। तो simple fatty liver is reversible. जो लोग अल्कोहल ले रहे हैं ऑलमोस्ट 90 टू 100 परसेंट को fatty liver होगा, जो लंबे टाइम से अल्कोहल ले रहे हैं। उनमें से 20 से 30 परसेंट आगे प्रोग्रेस करेंगे सिरोसिस की स्टेज तक, जिसको हम एंड स्टेज liver disease या परमानेंट लिवर डैमेज कहते हैं। तो अगर किसी को सिरोसिस हो गया है तो अल्कोहल छोड़ने के बाद वो पार्शली रिवर्स होगा, बट कंप्लीट रिवर्स नहीं होता है। पूरी तरह लिवर उनका वापस नॉर्मल में हम बात करेंगे तो नहीं आता है। बट fatty liver की स्टेज में अगर कोई अल्कोहल स्टॉप कर रहा है तो उनका लिवर वापस नॉर्मल स्टेज में आ जाता है।
अच्छा, तो आपने कहा कि वो कोई अगर अल्कोहल रोक देता है तो नॉर्मल लिवर हो जाता है।
हम्म। जी।
अगर liver disease हो रखा है और फिर भी अल्कोहल कंटिन्यू कर रहा है
तो सिरोसिस, अगर सिरोसिस हो गया है किसी को, एंड स्टेज लिवर डैमेज हो गया है, तब वो कंप्लीट रिवर्सल नहीं होता है अल्कोहल छोड़ने के बाद,
हम्म, फिर वो ट्रांसप्लांट होगा ऐसा।
डिपेंडिंग ऑन द कॉम्प्लिकेशंस. अगर किसी को कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं तो alcoholic liver disease की स्टेजेस है। सबसे पहले आता है fatty liver. fatty liver से वो प्रोग्रेस करता है अल्कोहलिक हेपेटाइटिस, जिसमें मरीज़ को पीलिया हो जाता है, पेट में पानी आता है। उसके बाद आता है कि अल्कोहलिक cirrhosis. Cirrhosis की भी चार स्टेजेस हैं। पहली स्टेज है कॉम्पेंसेटेड cirrhosis, जिसमें मरीज़ को कोई और दिक्कत नहीं होती है, ब्लड रिपोर्ट्स ठीक होती हैं, बट अल्ट्रासाउंड पे या अगर सीटी करेंगे तो उस पर लिवर दिखता है कि हमें सिरोसिस हो गया, हार्ड हो गया है, श्रिंक हो गया है लिवर। उस स्टेज में ट्रांसप्लांट की रिक्वायरमेंट नहीं है। बट उसमें उसके बाद जो स्टेजेस आती हैं, जैसे पेट में पानी बनना, पीलिया होना, खून की उल्टी होना, या फिर गफलत होना, बेहोशी होना, उस स्टेजेस में फिर हम लोग को ट्रांसप्लांट की रिक्वायरमेंट पड़ती है।
हैल्दी लीवर रखने के लिए कोई फाइव हेल्दी हैबिट्स बता दीजिए।
सो अल्कोहल का सेवन कम रखें या सेफ लिमिट्स में लें, शुगर अवॉइड करें, एंड जो प्रोसेस्ड फूड है, फ्राइड फूड है, वो अवॉइड करें, डेली एक्सरसाइज करें, at least thirty minutes per day brisk walk sufficient है। अगर जिम जाते हैं वो भी अच्छी चीज़ है। Aerobic exercises, resistance exercises, any form of exercise is good. And coffee, black coffee लें, दो कप्स एक दिन में।
लिवर कैंसर क्या होता है, क्यों होता है ये,
सो लिवर कैंसर अधिकतर उन्हीं मरीज़ों में बनता है जिनको सिरोसिस है या फिर एंड स्टेज लिवर डैमेज है। ऑलमोस्ट अस्सी से नब्बे प्रतिशत उन्हीं लोगों में लिवर कैंसर बनेगा। तो इसलिए हम लोग जिनको जिन मरीज़ों को सिरोसिस होता है उनमें हर छः महीने में अल्ट्रासाउंड स्कैन करके देखते हैं कि कहीं उनको लिवर कैंसर तो नहीं बन रहा, ताकि अर्ली स्टेज में पकड़ के उसका इलाज किया जाए। हालांकि पंद्रह से बीस परसेंट उन लोगों को भी हो सकता है जिनको liver cirrhosis नहीं है। उनमें प्रमुख कारण होता है fatty liver disease और हेपेटाइटिस बी। इनमें प्रमुख बिना सिरोसिस के भी लिवर कैंसर बन सकता है।
और इसके सिम्टम्स और प्रिवेंशंस क्या हो सकते हैं?
सो, इनके सिम्टम्स लिवर कैंसर के मोस्टली अगर किसी को पहले से पता है सिरोसिस है तो हम लोग उनको स्क्रीनिंग में ही पकड़ते हैं। जब वो छोटा साइज़ का होता है, अल्ट्रासाउंड टेस्ट करते हैं, उसमें हमें दिख जाता है कि लिवर में कोई गांठ बन रही है। उसके बाद फिर सीटी करके उसको इवेल्युएट करते हैं कि कैंसर तो नहीं है। अगर बाद में पकड़ में आता है और मरीज़ पहली बार आ रहा है तो पेट में दर्द हो सकता है और बाकी सिरोसिस के सिम्टम्स जैसे कि पीलिया, खून की उल्टी, पेट में पानी भरना, ये सारे सिम्टम्स उसमें मिल सकते हैं। अगर किसी को लिवर कैंसर है तो उसके आजकल हमारे पास बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर कैंसर का साइज़ छोटा है एंड लिवर रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा नहीं है तो हम उसको सर्जरी करके कम्प्लीटली रिमूव कर सकते हैं। अगर कैंसर का साइज़ बड़ा है तो हम उसको खून की नस से जाके वहाँ पे दवाई छोड़ सकते हैं या फिर कुछ टैबलेट्स और इंजेक्शन के माध्यम से उसको कंट्रोल किया जा सकता है। लास्ट रिजॉर्ट एक होता है कि अगर कैंसर का साइज़ एक्सेप्टेबल लिमिट्स में है और लिवर डैमेज ज़्यादा है तो फिर लिवर ट्रांसप्लांट भी किया जा सकता है।
और जो कि सेफ है अगर under guidance.
जी Ji thank you.
Thank you doctor. उम्मीद करते हैं आपको सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे और हम उम्मीद करते हैं डॉक्टर की बात सुन के आपको समझ में आ गया होगा कि लीवर का ध्यान रखना कैसे है। फिलहाल के लिए इस सेगमेंट को यहीं ख़त्म करते हैं और आगे की वीडियोस और हेल्थ से जुड़ी और भी वीडियोस के लिए आप देखती रहिए TheHealthSite.com.